हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में हम जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Scalar Chain का। इसको हम हिंदी में सोपान श्रृंखला के नेम से भी जानते हैं। ये प्रिंसिपल किसने दिया है? Henry Fayol ने, जिन्होंने हमें प्रशासनिक प्रबंध मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट के 14 प्रिंसिपल दिए हैं। उन्हीं 14 प्रिंसिपल्स में से ये हमारा प्रिंसिपल नंबर 9 है, सोपान श्रृंखला, Scalar Chain. क्या मीनिंग है इसका देख लेते हैं। Scalar Chain रियलिटी में एक फॉर्मल लाइन ऑफ अथॉरिटी है which moves from the higher to the lowest ranks in a straight line. ये अधिकारों की एक ऐसी श्रृंखला है जो हायर रैंक से लोवेस्ट रैंक की ओर एक सीधी रेखा में चलती है। मतलब अधिकार सबसे पहले मान लो टॉप लेवल के पास है, वो अपने अधिकार किसको देंगे? मिडल लेवल को। मिडल लेवल फिर किसको देंगे? लोअर लेवल को। मतलब अधिकारों की जो श्रृंखला है वो पूरी सीरीज में चल रही है, स्ट्रेट लाइन में चल रही है। ऐसा नहीं हो सकता कभी भी कि टॉप लेवल अपने अधिकार सीधा लोअर लेवल को दे दें। तो यहां पर अधिकारों की श्रृंखला मतलब नहीं है। पर हम Scalar Chain में क्या कह रहे हैं कि ये अधिकारों की एक ऐसी श्रृंखला है, एक ऐसी लाइन है जिसमें अधिकार ऊपर से नीचे पूरी सीरीज में जाते हैं। टॉप लेवल वाले मिडिल लेवल को अधिकार दे रहे हैं, मिडिल लेवल वालों ने और आगे अधिकार बांटे। तो ये अधिकारों की ऐसी श्रृंखला, एक ऐसी लाइन है अथॉरिटी की जो हायर से लोएस्ट रैंक में एक स्ट्रेट लाइन में चलती है। फेयोल का क्या ओपिनियन है? फेयोल कहते हैं कि ऐसी लाइन को, स्ट्रेट लाइन को हमें स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। कम्युनिकेशन जो टॉप लेवल से बॉटम लेवल पे होना है वो बिल्कुल स्ट्रिक्टली होना है। मतलब टॉप लेवल वाला सीधी अपनी बात लोअर लेवल को नहीं बता सकता। कम्युनिकेशन अगर आपको करना है तो टॉप लेवल वाला पहली बात बताएगा मिडल वाले को, मिडल वाला फिर बात कहेगा लोअर लेवल को। तो मतलब कम्युनिकेशन प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। मतलब कोई भी स्टेप हम इसमें छोड़ नहीं सकते। लोअर लेवल सीधा टॉप लेवल को जाकर बात नहीं कर सकता क्योंकि उसने मिडल लेवल वाले को छोड़ना नहीं है। लोअर लेवल वाला पहले मिडल लेवल को बात बताएगा, then middle वाला टॉप लेवल को। इसलिए यहां पर लिखा हुआ है कि कोई भी स्टेप हम छोड़ नहीं सकते। अब बात आती है कि फेयोल की कौन सी लैडर है, कौन सी सीढ़ी है। फेयोल ने ये वाली सीढ़ी बताई है। कहते हैं कि अगर ए ने एक बात बी को कहनी है तो बी से सी को जाएगी, सी से डी को, फिर ई से एफ को, जी एस करते करते यहां तक आएगी। मतलब कहने का है कि अगर बी अपनी बात जे को कहना चाहता है तो Scalar Chain के अकॉर्डिंग, फेयोल के अकॉर्डिंग हमको बात सी को, फिर डी को, फिर ई को, फिर एफ को करते करते फिर यहाँ पर जे तक आने वाले की। तो जे तक बात आने के लिए देखो कितना रास्ता लंबा हमें पार करना होगा। इसी को हम कहते हैं कि ये अधिकारों की एक श्रृंखला है। पूरा जो काम है, पूरा जो कम्युनिकेशन है वो एक सीरीज में जाने वाला है, कोई भी स्टेप हम छोड़ नहीं सकते। मतलब ऐसा नहीं होएगा कि बी अपनी बात सीधा एफ को बता दे और एफ सीधी बात जे को बता दे, मतलब पूरा एक एक स्टेप हमें पास करना होगा। यही बात फेयोल ने बोली कि हमको स्ट्रिक्ट मैनर में इसको फॉलो करना है, कम्युनिकेशन प्रॉपर तरीके से चलेगा, कोई भी स्टेप हम छोड़ नहीं सकते। अब बात आती है कि इस Scalar Chain की यूटिलिटी क्या है। सिंपल सी बात, अथॉरिटी एंड कम्युनिकेशन बिल्कुल क्लियर रहेगा। अब इस टॉपिक के अंदर हमको बिल्कुल क्लियर है कि किसने किसको अधिकार दिए, किसने किसको क्या बात बोली। अगर अथॉरिटी और कम्युनिकेशन क्लियर है तो हम प्रॉब्लम्स को सोल्व बहुत जल्दी कर सकते हैं, मतलब प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी सोल्व की जा सकती हैं। अब बात करते हैं हम gank plank की। Gank plank इसका एक्सेप्शन केस है, मतलब gank plank के कॉन्सेप्ट के according this concept was developed to establish a direct contact with the employee of the equal rank in the case of emergency to avoid delay in the communication. Communication में डिले को खत्म करने के लिए कोई बात है, मान लो मुझे किसी को पहुंचानी है, टाइम भी कम है, डिसीजन मुझे जल्दी लेना है, कहीं प्रॉब्लम बहुत बड़ी ना हो जाए, तो उस केस के अंदर अगर वो सामने वाला पर्सन सेम रैंक का है तो हम उससे बात कर सकते हैं। इस केस के अंदर क्या करना होगा, बी को अपने अधिकारी से परमिशन लेनी होगी, सी आई से बात करेगा, देन आई जे को बात करेगा, देन ये दोनों आपस में कांटेक्ट कर सकते हैं। मतलब बी को अपने अधिकारी से बात करनी होगी, जे को अपने अधिकारी से बात करनी होगी, देन ये दोनों पर्सन बी और जे जो कि सेम रैंक के हैं आपस में बात कर सकते हैं। Gank plank से क्या होगा, डिसीजन लेने में देरी नहीं होगी। हालांकि फेयोल ने तो बोल दिया था कि हमको इस Scalar Chain का स्ट्रिक्ट मैनर के अंदर पालन करना है, कम्युनिकेशन पूरा फ्लो में होगा, हम कोई भी स्टेप छोड़ नहीं सकते। पर इमरजेंसी के केस के अंदर अगर इंप्लॉइज सेम रैंक के हैं तो उनको अपने अधिकारियों से परमिशन लेकर आपस में बात कर लेनी चाहिए ताकि काम जल्दी हो सके, प्रॉब्लम कहीं इतनी बड़ी ना बन जाए। अब हमारे सामने टॉपिक आ रहा है कि Scalar Chain के क्या पॉजिटिव इफेक्ट है, अगर Scalar Chain को हम अप्लाई करते हैं तो क्या बेनिफिट होता है। तो सबसे पहली बात देखिए, पूरा कम्युनिकेशन सिस्टमेटिक वे में चलेगा, पूरा कम्युनिकेशन सिस्टमेटिक तरीके से चलने वाला है। सूचनाओं का प्रवाह जो होगा वो सिस्टमेटिक होगा, एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक बात पूरे फ्लो में जाएगी। दूसरी बात, अधिकारों का आदर होने वाला है, रिस्पेक्ट होने वाली है, हर कोई दूसरों की रिस्पेक्ट करेगा, उसको पता है कि ऊपर वाला पर्सन मेरे से बड़ा है, तो रिस्पेक्ट कहीं ना कहीं होने वाली है। तीसरी बात क्या है, प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी सोल्व होने वाली है, क्योंकि पता है कि बात कहां से लेके कहां तक गई थी। फिर इसके कुछ वायलेटिंग इफेक्ट भी है। सर्कल देखो कितना बड़ा है, अगर यहाँ प्रॉपर हम स्ट्रिक्ट पालन करें तो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी। रूट बहुत लंबा है, डिसीजन लेने में देरी हो सकती है। अगर हम Scalar Chain को अच्छे से पालन करें तो बी जे से कभी बात ही नहीं कर पाएगा और इनके संबंध कभी अच्छे से बन ही बन ही नहीं पाएंगे, मधुर नहीं हो पाएंगे। रिलेशनशिप Scalar Chain के अकॉर्डिंग कभी भी लोगों के स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाते, क्योंकि इनको अपने अधिकारियों से परमिशन लेनी होती है, तब ही वो नेक्स्ट लेवल पे जाके बात कर सकते हैं। तो Scalar Chain के कहीं ना कहीं वायलेटिंग इफेक्ट भी है, इंफॉर्मेशन पहुंचाने में देरी हो जाती है, डिसीजन लेने में देरी हो जाती है, जब तक डिसीजन लेना है शायद प्रॉब्लम तब तक बहुत बड़ी भी हो जाए। तो ये था हमारा Scalar Chain का टॉपिक। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।